बजट में सबसे बड़ी खबर हम आपको बता दें, न्यू टैक्स रेजिम में बड़ा बदलाव किया गया है। स्टैंडर्ड डिडक्शन को 50,000 से बढ़ाकर 75,000 किया गया है। इसके अलावा 3 लाख रुपए तक की इनकम पर कोई टैक्स नहीं देना होगा। ये बड़ी बात जो बजट से निकलकर सामने आई है। इसके अलावा जो स्लैब सामने आए हैं, न्यू टैक्स रिजीम में बदलाव किया गया। 3 लाख की इनकम पर कोई टैक्स नहीं, 3 लाख से 7 लाख तक 5% टैक्स लगेगा, 7 से 10 लाख तक की इनकम पर 10% टैक्स, 10 लाख से 12 लाख तक 15% टैक्स, 12 से 15 लाख तक की एनुअल इनकम पर 20% टैक्स और 15 लाख से ऊपर इनकम पर 30% टैक्स लगेगा। तो न्यू टैक्स रिजीम के जो स्लैब्स है उनमें क्या बदलाव हुआ है, उसकी क्या बड़ी बात है, ये हम आपको बता रहे हैं। स्टैंडर्ड डिडक्शन में बदलाव किया गया, 50,000 से बढ़ाकर 75,000, 3 लाख तक की एनुअल इनकम पर कोई टैक्स नहीं। इसके अलावा जो स्लैब्स है उनमें कितने परसेंट टैक्स लगेगा, 3 से 7 लाख पर 5% टैक्स लगेगा। इसके अलावा 7 से 10 लाख पर 10% टैक्स, 10 से 12 लाख पर 15%, 12 से 15 लाख पर 20% टैक्स और 15 लाख से ज्यादा एनुअल इनकम पर 30% टैक्स होगा। तो बजट की हर बात और फिलहाल जो न्यू टैक्स रिजीम के तहत टैक्स स्लैब में जो बदलाव है, बदली हुई नई टैक्स रिजीम इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। 3 लाख तक की एनुअल इनकम पर 0% यानी कोई टैक्स नहीं देना होगा। 3 से 7 लाख पर 5% टैक्स, 7 से 10 लाख पर 10%, 5-5% बढ़ता जा रहा है। आप देखिए 7 से 10 लाख पर 10%, 10 से 12 लाख पर 15%, 12 से 15 लाख पर 20% टैक्स चुकाना होगा। तो 15 लाख से ज्यादा अगर किसी की एनुअल इनकम है तो 30% टैक्स पेयर को देना होगा। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, बदली हुई नई टैक्स रजीम आपके स्क्रीन पर है। इन नई दरों से बड़े पैमाने पर फायदा होने जा रहा है। 3 लाख तक की एनुअल इनकम पर कोई टैक्स नहीं, स्टैंडर्ड डिडक्शन को 50,000 से बढ़ाकर 75,000 किया गया है। तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन जो कि बजट पेश कर रही हैं, इसमें खास तौर पर किसानों पर फोकस है, नौजवानों पर फोकस है, गरीब पर फोकस है और महिलाओं पर फोकस है। उम्मीद की जा रही थी कि मिडिल क्लास को राहत टैक्स रिजीम में मिल सकती है और फिलहाल नई टैक्स रिजीम की जो दरें हैं वो सामने आ गई हैं। स्टैंडर्ड डिडक्शन को 25,000 और बढ़ाया गया है, 50,000 से बढ़ाकर 75,000 किया गया है। दूसरा 0 to 3 lakh per annum यानी 3 लाख तक की इनकम पर कोई टैक्स नहीं और उसके बाद 5-5% टैक्स स्लैब बढ़ता जा रहा है। 3 से 7 लाख पर 5% टैक्स होगा, 7 से 10 लाख पर 10% टैक्स होगा, 10 से 12 लाख पर 15% टैक्स, 12 से 15 लाख पर 20% और 15 लाख से ऊपर 30% tax.
Are beginning to show good results. It will continue to engage our highest attention. To dispose of the backlog of first appeals, I plan to deploy more officers to hear and decide such appeals.
Large tax effect. For resolution of certain income tax disputes pending in appeal, I am also proposing Vivad Se Vishwas Scheme 2024. Further, I propose to increase monetary limits for filing appeals related to direct taxes, excise and service tax in the tax tribunal.
और बजट को लेकर प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं. अखिलेश यादव ने किस तरह की प्रतिक्रिया दी है, इसके अलावा कुछ और विपक्षी दलों की ओर से कैसी प्रतिक्रिया आई है वो आपको सुनवाते हैं.
अगर हम यूपी का ही देख लें तो निवेश की हालत क्या रही होगी, और जो बातें आंकड़ों के हिसाब से बड़ी बड़ी कही जाती हैं, जो इनके प्रोजेक्ट चल रहे होंगे वो प्रोजेक्ट कोई समय पर पूरा नहीं हुआ है इनका। अब मान लीजिए सरकार बचानी है तो अच्छी बात है कि बिहार को, आंध्र प्रदेश को कुछ विशेष पैकेज या विशेष योजनाओं से जोड़ा गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश जैसा प्रदेश जो प्रधानमंत्री देता है, क्या वहां के किसान के लिए कुछ बड़े फैसले हैं? किसान की फसल की पैदावार, उसकी कीमत के लिए क्या कोई इंतजाम है? कहने को तो याद होगा आप सबको कि पिछली बार कहा था कि मंडी और एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए स्ट्रेंथन करने के लिए लाखों करोड़ रुपए हैं। अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेंथन हुआ था तो इसका मतलब किसान की आय दोगुनी होनी चाहिए या किसान की आय बढ़नी चाहिए थी, वो तो नहीं बढ़ी। तो किसान के साथ संकट पैदा किया इन्होंने, बेरोजगारी इन्होंने बढ़ाई है। 10 साल में जो इतनी बेरोजगारी बढ़ गई उसको कैसे कम करें, और वो भी आधी अधूरी नौकरी से। आप 2 साल की, 1 साल की या कुछ ट्रेनिंग करा करके नौकरी या रोजगार का सपना दिखा रहे हैं। देश का नौजवान अपना भविष्य बनाने के लिए पक्की नौकरी चाहता है।
और सीधे हमारे साथ मुजफ्फरनगर से अनुपम मिश्रा जुड़ रहे हैं, हमारे सहयोगी, उन्हीं का रुख कर लेते हैं. अनुपम, अभी तक जो बड़ी बातें टैक्स से सामने आई हैं उसे लेकर किस प्रकार की प्रतिक्रिया आप वहां पर देख रहे हैं? महिलाओं, किसानों, गरीबों, नौजवानों पर खास फोकस, मिडिल क्लास की भी उम्मीदें.
देखिए आस्था, लगातार यहाँ के किसानों से हम बातचीत कर रहे हैं क्योंकि आप जानती हैं मुजफ्फरनगर एक जाट लैंड है और सबसे बड़ी बात यह इस वक्त बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड नेता हैं सुरेश राणा जी, वो यहाँ पर हमें मिले हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। राणा जी, जिस तरीके से केंद्र सरकार ने अपना बजट पेश किया है किसानों को लेकर के या फिर टैक्स स्लैब में लेकर के, काफी चेंजेस इस बार देखने को मिले हैं, किस तरीके से आप देख रहे हैं?
नहीं, सबसे पहले तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि जिस तरह देश को उन्होंने गति दी है और जिस तरह से पूरी दुनिया में आज भारत के स्थान को स्थापित किया है, मैं बहुत बहुत बधाई आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को देना चाहता हूं। और इस बजट ने एक ऐतिहासिक बजट ये है, मैं माननीय वित्त मंत्री जी को बधाई देना चाहता हूं। और इस बजट में सभी को फोकस किया है, किसान को फोकस किया है और विशेषकर जो ऑर्गेनिक खेती को प्रमोट करने का काम किया है उसके लिए मैं बहुत बहुत साधुवाद देना चाहता हूं, चूंकि ये बहुत आवश्यक भी है और स्वास्थ्य के लिए भी आवश्यक है और किसान की आमदनी बढ़ाने के लिए भी आवश्यक है और युवाओं को, हमारे रोजगार को और मिडिल क्लास के साथ साथ चाहे अपर क्लास हो चाहे लेबर क्लास हो, सबको जो फोकस किया है इसके लिए बहुत बहुत आभारी हम प्रधानमंत्री जी के हैं। और विशेषकर किसानों को, चूंकि मैं मुजफ्फरनगर में खड़ा हूं और किसानों की जो चिंता आदरणीय प्रधानमंत्री जी को है और जिस तरह से लगातार चाहे एमएसपी बढ़ाने का विषय हो, लगातार माननीय प्रधानमंत्री जी फोकस करते हैं, इसके लिए मैं हृदय से प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करता हूं।
लेकिन विपक्ष जो है निशाना साध रहा है। अखिलेश यादव कह रहे हैं कि किसानों से पिछली बार भी बहुत बड़े वादे किए गए थे, लेकिन देख रहे हैं कि उन वादों को पूरा सरकार ने नहीं किया और अब एक बार फिर प्राकृतिक खेती और बाकी चीजों पर फोकस किया जा रहा है, लेकिन किसानों की आय बढ़ाने पर फोकस नहीं है।
नहीं, अखिलेश यादव क्या बोलते हैं वो उनका विषय है, पर मैं ये जरूर कह सकता हूं कि अभी आप बोल रहे थे तो ये पूरी गन्ना बेल्ट है और पूरी गन्ना बेल्ट में हम देखते हैं कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस तरह से एथेनॉल को प्रमोट करके और गन्ना किसानों को मजबूती दी है वो किसी से छिपा नहीं है। यही अखिलेश यादव थे, 5-5 साल के गन्ना भुगतान के लिए मिलों पर धरने होते थे। जितना भुगतान 5 साल में अखिलेश यादव जी ने और मायावती जी ने मिलकर के किया है 10 साल में, उसे 2 गुना ज्यादा 7 साल में योगी सरकार ने कर दिया आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से। और मैं कह सकता हूं चाहे केंद्र सरकार हो चाहे उत्तर प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, दोनों ने मिलकर के किसान को फोकस किया है और वही कभी कहीं ना कहीं अखिलेश यादव की बौखलाहट को प्रदर्शित करता है।
क्या माना जाए शामली, मुजफ्फरनगर और जाट लैंड में जो गन्ने की मिठास है, सरकार उसको और बढ़ाने की कोशिश कर रही है?
मिठास लगातार बढ़ाई है और मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पश्चिम हो, पूरब हो, उत्तर हो, दक्षिण हो, पूरे देश को केंद्र मान करके काम किया है और इस बजट से बहुत उत्साह है, लोग बहुत खुश हैं। मेरी लगातार लोगों से बात हो रही है, लोगों के टेलीफोन आ रहे हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि हर वर्ग को इस बजट में हिस्सेदारी दी गई है।
सुरेश राणा जी हमारे साथ थे आस्था, जिन्होंने तमाम बातों को रखा और उन्होंने कहा कि हर वर्ग को यहाँ पर हिस्सेदारी दी गई है और आम जनता का ये बजट वो बता रहे हैं।
बिल्कुल, तो जिस तरीके से सरकार ने कहा था या संकेत मिले थे कि इससे चार वर्गों पर खास फोकस है, जिसमें महिलाएं, नौजवान शामिल हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनसे बातचीत करिए अनुपम, जो विपक्ष की तरफ से प्रतिक्रिया मिल रही है, खासतौर पर अखिलेश यादव, वो कह रहे हैं कि ठीक है बिहार और आंध्र प्रदेश को विशेष पैकेज देना पड़ा क्योंकि सरकार चलानी थी, लेकिन जो रोजगार का मुद्दा है वहां सरकार स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से जो युवाओं को सपना दिखा रही है वो उसके साथ छल है, वो नौकरियों की कैटेगरी में नहीं आता।
बिल्कुल, देखिए आस्था, जाहिर तौर पर हम चाहेंगे एक बार सुरेश जी से सवाल करें। सुरेश जी, आंध्र प्रदेश और बिहार को स्पेशल पैकेज दिया गया है और जिस तरीके से महिलाओं की बात की जाए, युवाओं की साथ की जाए, विपक्ष लगातार इस पर निशाने साध रहा है, कह रहा है कि इन सबके साथ छल किया गया है।
5 करोड़ से ज्यादा रोजगार के अवसर मिल रहे हैं और इतना शानदार बजट विपक्ष बताए तो उन्होंने कभी इससे अच्छा बजट कभी दिया हो, वो कल्पना भी नहीं कर सकते। और पूरी दुनिया में आज हमारी जो आर्थिक प्रगति है वो किसी से छिपी हुई नहीं है। और आप देखिए आज किस गति के साथ हम 5वें नंबर पर आए हैं और अब तीसरे नंबर की ओर हम बहुत तेजी से बढ़।
माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार द्वारा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो बजट प्रस्तुत किया, हम कह सकते हैं आधुनिक भारत के निर्माण में सहायक सिद्ध होगा। 2047 में विकसित भारत का संकल्प का सपना जो देशवासियों ने माननीय मोदी जी के मार्गदर्शन में देखा है, उसको पूरा करने वाला बजट है। एक तरफ छात्रों की चिंता की गई है, किसानों को भी मजबूती देने का काम किया गया है, मध्यम वर्गीय लोगों के जीवन स्तर को ऊपर उठाने के लिए प्रावधान किए गए हैं, इनकम टैक्स सीमा में छूट देकर के सरकारी कर्मचारियों को भी बड़ा तोहफा भारत सरकार ने देने का काम किया है। मैं बजट का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, वित्त मंत्री आदरणीय निर्मला सीतारमन जी को बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं और पूरे प्रदेशवासियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं।
तो डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक को आप सुन रहे थे, जिन्होंने वित्त मंत्री का धन्यवाद किया और कहा कि बहुत ही अच्छा और अपॉर्चुनिटी से भरा हुआ बजट उन्होंने पेश किया है। लेकिन इस बजट को लेकर बसपा अध्यक्ष मायावती ने एक्स पर एक पोस्ट लिखा है। उन्होंने क्या कहा है आपको दिखा देते हैं। उन्होंने लिखा है कि बजट सिर्फ धन्ना सेठों के लिए फायदेमंद है, बेरोजगारों, किसानों, महिलाओं के लिए बजट में कुछ नहीं है। बजट अच्छे दिन की उम्मीदों वाला कम बल्कि उन्हें मायूस करने वाला ज्यादा है। 125 करोड़ से ज्यादा लोगों के लिए निराशाजनक ये बजट है और सरकार को हर हाथ को रोजगार देना चाहिए। ये एक्स पर पोस्ट करके मायावती ने लिखा है और इस बजट को उन्होंने कहा है कि मायूसी भरा बजट है, अच्छे दिन लाने वाला नहीं, मायूसी भरा बजट है, निराशाजनक बजट उन्होंने इसको करार दिया है। तो बजट को लेकर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भी पोस्ट किया है। केशव प्रसाद मौर्य ने क्या लिखा है पोस्ट में वो भी दिखा देते हैं। मोदी सरकार 3.0 का बजट विकसित भारत की मजबूत इमारत, विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बनाने, देश का सर्वांगीण विकास, युवाओं, महिलाओं, गरीबों के उत्थान के लिए समर्पित शानदार बजट है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में वित्त मंत्री जी द्वारा प्रस्तुत बजट का स्वागत करता हूं। यह डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने एक्स पर पोस्ट किया है और इस बजट का स्वागत किया है।
और अब आपको सीधे लिए चलते गोरखपुर, हमारे सहयोगी रामगोपाल द्विवेदी गोरखपुर से हमारे साथ लाइव हैं। और रामगोपाल, जरा प्रतिक्रिया जानिए, क्या कह रहे हैं एक्सपर्ट्स, क्या कह रहे हैं लोग। लेकिन इस पर राजनीति शुरू हो चुकी है, विपक्ष इसे निराशाजनक बता रहा है, छल बता रहा है, तो सत्ता पक्ष इसका स्वागत कर रहा है कि चारों वर्गों का ध्यान रखा गया।
बिल्कुल, मनीष जी से ही जानेंगे कि ये बजट जो है कैसा है, क्योंकि मनीष जी, जो विपक्ष है, खास करके अखिलेश जी, मायावती जी, इन लोगों ने कहा है कि ये निराशाजनक बजट है। आप अभी देख रहे थे कि बजट में बहुत सारी खूबियां भी आप गिना रहे थे, लेकिन विपक्ष ये कह रहा है कि निराशाजनक है, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, हर व्यक्ति अपने तरीके से उसका एनालिसिस करता है, लेकिन जहाँ तक इस बजट में सभी सेक्टर के लिए, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे एम्प्लॉयमेंट हो, चाहे यूथ हो, चाहे वर्किंग वुमेन, गर्ल्स के लिए, सभी के लिए कुछ न कुछ सरकार ने इस बजट में व्यवस्था कर रखी है। तो ओवरऑल जो ये बजट है वो ग्रोथ ओरिएंटेड है।
आप अभी कृषि पे देख रहे थे, कृषि पे अभी बात कर रहे थे आप, तो कृषि में किसानों के लिए क्या कुछ फायदा होने वाला है इस बजट में, इसको थोड़ा सा सरल शब्दों में अगर आप बता पाएं दर्शकों को सर।
देखिए, गवर्नमेंट जो है वो
महिलाओं के हिसाब से इस बजट में जो प्रोविजंस होने चाहिए थे, एटलीस्ट न्यूट्रिशन होना चाहिए, स्वास्थ्य होना
न्यूट्रिशन को लेके, उनकी सेफ्टी को लेके होना चाहिए महिलाओं के, कुछ भी नहीं है।
घर का किचन का ध्यान रखा गया है मैम?
मैं समझती हूँ किचन का ध्यान नहीं रखा गया है, क्योंकि सरकार महंगाई के बारे में कोई स्टेप्स लेना ही नहीं चाह रही है। और जहाँ तक हम देखेंगे तो जो परचेजिंग पावर है जो रूरल एरियाज़ में है वो लगातार घटती जा रही है, इसके ऊपर भी कोई ध्यान नहीं दिया गया है।
बेवकूफ़ बनाने के लिए, देश की जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए सब्ज़बाग दिखाया जा रहा है। कोई ठोस चीज़, ऐसी चीज़ हो जिसको, अरे हाईवे तो हमेशा बन रहे हैं, हाईवे तो बहुत से बना रखा है इन्होंने, हाईवे टूट रहे हैं रोज़, आप देख लीजिए। तो वो
बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए काफ़ी बड़ी रियायत दी गई है, काफ़ी पैसा दिया गया है, तो क्या लग रहा है कि सरकार जो डैमेज जा रही थी उसको कंट्रोल करने का प्रयास?
अब देखिए, ये बिहार को दे दें, झारखंड को दे दें, यूपी को दे दें, अब जनता जो आज देख रही है इनको हटाना चाहती है। अब ये निश्चित तौर से आम जनता के हित के लिए एक भी, क्या बनारस के लिए कोई भी एक भी कोई कल कारखाना आया है, कोई फैक्ट्री का अनाउंसमेंट हुआ है, यूपी के लिए कुछ हुआ है? मुझे नहीं लगता कुछ भी किए।
देखिए, अपना विजन इनका कुछ नहीं है, अपना विजन कुछ नहीं है। अब ये उसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे तो देखा जाएगा। बोलने को तो बहुत कुछ बोला जाता है।
अगर हम यूपी का ही देख लें तो निवेश की हालत क्या रही होगी, और जो बातें आंकड़ों के हिसाब से बड़ी बड़ी कही जाती हैं, जो इनके प्रोजेक्ट चल रहे होंगे वो प्रोजेक्ट कोई समय पर पूरा नहीं हुआ है इनका। अब मान लीजिए सरकार बचानी है तो अच्छी बात है कि बिहार को, आंध्र प्रदेश को कुछ विशेष पैकेज या विशेष योजनाओं से जोड़ा गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश जैसा प्रदेश जो प्रधानमंत्री देता है, क्या वहां के किसान के लिए कुछ बड़े फैसले हैं? किसान की फसल की पैदावार, उसकी कीमत के लिए क्या कोई इंतजाम है? कहने को तो याद होगा आप सबको कि पिछली बार कहा था कि मंडी और एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए स्ट्रेंथन करने के लिए लाखों करोड़ रुपए हैं। अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेंथन हुआ था तो इसका मतलब किसान की आय दोगुनी होनी चाहिए या किसान की आय बढ़नी चाहिए थी, वो तो नहीं बढ़ी। तो किसान के साथ संकट पैदा किया इन्होंने, बेरोजगारी इन्होंने बढ़ाई है। 10 साल में जो इतनी बेरोजगारी बढ़ गई उसको कैसे कम करें, और वो भी आधी अधूरी नौकरी से। आप 2 साल की, 1 साल की या कुछ ट्रेनिंग करा करके नौकरी या रोजगार का सपना दिखा रहे हैं। देश का नौजवान अपना भविष्य बनाने के लिए पक्की नौकरी चाहता है।
और बजट में किसानों का खास ध्यान रखा गया है। किसानों को अधिकतम एमएसपी दी गई है और कृषि में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, इसका भी प्रावधान किया गया है। प्राकृतिक खेती से 1 करोड़ किसान जुड़े हैं, वित्त मंत्री ने ये बातें कही हैं। 109 फसलों पर सरकार का पूरी तरह से फोकस है। कृषि क्षेत्र के लिए 1.25 लाख करोड़ का बजट एलोकेट किया गया है। 5 राज्यों में किसान क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया जाएगा। तो किसानों के लिहाज से इस बजट में क्या प्रावधान किए गए हैं वो एक एक करके हम आपको बता रहे हैं। किसानों को अधिकतम एमएसपी दी, ये वित्त मंत्री ने बताया। साथ ही कृषि में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा। प्राकृतिक खेती से 1 करोड़ किसान जुड़ चुके हैं अभी तक। कुल 109 फसलों पर सरकार का फोकस है। कृषि क्षेत्र के लिए 1.25 लाख करोड़ इस बजट में एलोकेट किया गया है। 5 राज्यों में किसान क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा बिहार में 2 नए एक्सप्रेसवेज बनेंगे। पटना पूर्णिया एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा, बक्सर भागलपुर एक्सप्रेसवे बनेगा। साथ ही आंध्र प्रदेश को अतिरिक्त बजट दिया गया है, स्पेशल पैकेज आंध्र प्रदेश को दिया गया है। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी के लिए मदद। इसके अलावा उत्तराखंड, हिमाचल को बाढ़ आपदा के लिए पैकेज दिया गया है इस बजट में। आसाम को बाढ़ आपदा के लिए राहत पैकेज दिया गया है। सिक्किम को भी बाढ़ आपदा के लिए राहत पैकेज दिया गया है। इसके अलावा बिहार में महाबोधि मंदिर में कॉरिडोर बनाने का ऐलान किया गया है।
बड़ा बुद्धिस्ट स्थल जो है महाबोधि मंदिर, उसमें कॉरिडोर बनाया जाएगा। नालंदा विश्वविद्यालय के विकास के लिए बजट दिया गया है। बिहार के राजगीर के लिए सप्तऋषि कॉरिडोर बनाया जाएगा। बिहार को सिंचाई के लिए 11,500 करोड़ दिए गए हैं। साथ ही बाढ़ के बाद हिमाचल का पुनर्निर्माण किया जाएगा। तो बजट में राज्यों के हिसाब से बात की जाए तो किस राज्य को क्या मिला। अब बात करते हैं आम जनता को क्या मिला। मुफ्त बिजली के लिए सोलर पैनल लगाए जाएंगे और यही ऐलान मैनिफेस्टो में भी किया गया था 2024 चुनाव से पहले। 1 करोड़ घर के लिए प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली उपलब्ध कराई जाएगी। महिलाओं के लिए स्टैंप ड्यूटी कटौती को बढ़ावा दिया जाएगा। इसके अलावा महिला विकास के लिए 3 लाख करोड़ का बजट रखा गया है। प्रधानमंत्री स्वनिधि में 100 वीकली हाट लगाए जाएंगे। स्ट्रीट वेंडर्स के लिए पीएम स्वनिधि योजना, रेंटल हाउसिंग स्कीम लॉन्च होगी। पीएम ग्राम सड़क योजना का चौथा चरण शुरू होगा। 25,000 गांव तक नई सड़कें बनेंगी। तो बजट में आम जनता को क्या मिला, महिलाओं के लिहाज से, गांवों के लिहाज से। और हमारे साथ चर्चा के लिए दो विशेष मेहमान जुड़े हुए हैं। अंशिका त्यागी जी हमारे बीच में है, मार्केट एक्सपर्ट। राजीव गुप्ता जी हमारे बीच में अर्थशास्त्री। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले कमेंट राजीव गुप्ता जी, इस बजट से पहले यही कहा गया था नौजवान, महिला, किसान और नौजवान, चारों के चहुमुखी विकास और फोकस और अपॉर्चुनिटीज को लेकर आएगा यह बजट। और साथ ही
भी नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार का बजट आया है उम्मीद से अच्छा बजट आया।
सर, निर्मला सीतारमण जी ने यह भी कहा कि जो एजुकेशन लोन, जो हायर एजुकेशन, उसमें भी बच्चों को काफ़ी आसानी दी जाएगी। साथ में 1 करोड़ इंटर्नशिप और 4 करोड़ जो रोजगार की अपॉर्चुनिटीज़ है, उससे जितना भी यूथ है वो उसको एक बार में अपॉर्चुनिटी इस बार मिलने वाली है।
नहीं, देखिए, युवा भारत का भविष्य है और विकसित भारत की अगर नींव पड़ी है तो देश के युवाओं के लिए बड़े कदम उठाना चाहिए था जो बजट में उठाया गया है। और जिस प्रकार से इंटर्नशिप को लेकर के, जिस प्रकार से 4 करोड़ से अधिक रोजगार को लेकर के, जिस प्रकार से पावर सेक्टर को लेकर के, जिस प्रकार से इंफ्रा सेक्टर को लेकर के, जिस प्रकार से निवेश को आकर्षित करने को लेकर के, जिस प्रकार से कैंसर जैसी बीमारियों से बचाव के लिए जो राहत प्रदान करने का काम किया गया है, यह सब अभूतपूर्व है, ऐतिहासिक है। जितनी प्रशंसा किया जाए वो कम है।
मायावती ने ट्वीट किया, ट्वीट करके उन्होंने कहा कि धन्ना सेठों का ये बजट है, उनके लिए है, ये कोई गरीब या जो आम जनमानस है उसको कहीं फायदा नहीं होगा। दूसरी ओर अखिलेश यादव ने जो आंध्र प्रदेश या बिहार को जो बजट में जगह मिली है उस पर कहा कि वहाँ चुनाव आ रहा है, इसलिए उनको विशेष ध्यान दिया गया।
देखिए, श्री अखिलेश यादव जी को दृष्टि दोष है चुनाव आंध्र प्रदेश में भी आ रहा है क्या? आंध्र प्रदेश में तो लोकसभा के साथ हुआ है, और बिहार या झारखंड या उड़ीसा या पश्चिम बंगाल या देश का वह हिस्सा जो विकास में पीछे छूट गया है, उसे विकास की मुख्यधारा में लाने के लिए अगर प्रयास किया जाए, उसमें अगर कोई कमी खोजने का प्रयास किया जाता है, तो मैं समझता हूं कि भारत सरकार का जो बजट होता है वो देश के सभी राज्यों को ध्यान में रख करके और जिस राज्य की जैसी आवश्यकता होती है उस प्रकार से उसकी पूर्ति की जाती है। बहन मायावती जी की जहाँ तक बात है, मैंने कहा विपक्ष का कोई, चाहे अखिलेश जी हों, चाहे श्री राहुल गांधी जी हों, चाहे बहन मायावती जी हों, सबको बजट की आलोचना करने का एक फैशन जो होता है वो फैशन।
तो सरकार की तरफ से बजट का स्वागत किया जा रहा है। चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी संकेत मिश्रा जुड़े हुए हैं और उनके साथ डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक हैं। संकेत, बजट के बाद फौरन उस पर राजनीति भी शुरू हो गई। मायावती इसको कह रही हैं कि निराशाजनक बजट है, अखिलेश यादव कह रहे हैं कि स्किल डेवलपमेंट के सब्जबाग दिखाकर उनको नौकरियों का एक तरह से छल किया जा रहा है, ये कोई सोल्यूशन नहीं है रोजगार के लिए। उन पर बातचीत कीजिए और बताइए कि कैसे महिला, किसान, नौजवान और गरीब के लिए जो दावे किए गए वो कितने जमीन पर दिखेंगे।
बिल्कुल जाहिर सी बात है, हमारे साथ में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक जी हैं। सर, आज का जो बजट है इसे आप किस तरह से देखते हैं? पहला सवाल यही है।
माननीय मोदी जी की सरकार ने जो आज बजट प्रस्तुत किया है, हम कह सकते हैं कि विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने वाला बजट है। आम आदमी का, गरीब आदमी का, मध्यम वर्गीय लोगों का बजट है और सर्व समाज का ध्यान रखा गया है। चाहे किसानों की बात हम करें, चाहे महिलाओं की बात करें, चाहे छात्रों की बात करें, सभी को साथ लेकर के एक समावेशी बजट है और भारत को मजबूती देने वाला बजट है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो इनकम टैक्स स्लैब में छूट दी गई है, वो सरकारी जो कर्मचारी हैं, जो निजी क्षेत्र में काम करते हैं, उनको भी बहुत बड़ा छूट देने का काम किया गया। जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं वो भी ऋण ले पाएंगे और अपने बलबूते अपने पैरों पर खड़ा हो पाएंगे। बहुत अच्छा बजट है। मैं बजट की भूर भूर प्रशंसा करता हूं, आदरणीय मोदी जी का अभिनंदन करता हूं, वित्त मंत्री जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं, उत्तर प्रदेश वासियों को बहुत बहुत बधाइयां देता हूं।
सर, जिस तरीके से बसपा सुप्रीमो मायावती का भी ट्वीट आया है, उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि धन्ना सेठों को फायदा पहुंचाने का बजट।
देखिए, ये गरीब आदमी का बजट है। आपको पता है कि ध्यान रखा गया है सभी वर्गों का, गरीबों का, किसानों का, छात्रों का, महिलाओं का, सबको साथ लेकर के चलने वाला बजट है और ये भारत के जो विकसित भारत का संकल्प है उसको पूरा करने वाला बजट है।
सर, अंतिम सवाल है, कांग्रेस पार्टी और अखिलेश यादव भी इस बजट को लेकर निशाना साध रहे हैं।
दरअसल आप जानते हैं कि ये सब फ्रस्ट्रेशन में है। लाख प्रयास किए लेकिन चुनाव में जनता ने इन्हें नकार दिया है। माननीय मोदी जी को तीसरी बार प्रचंड बहुमत की एनडीए की सरकार बनाने का अवसर दिया है।
माननीय मोदी जी ने सबको साथ लेकर चलने का जो संकल्प दोहराया था वो बजट में परिलक्षित हो रहा है। विकसित भारत के संकल्प को 2047 तक जो हम लोगों ने देखा है उसकी आधारशिला है और आप देखेंगे कि सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है। सबसे बड़ी बात जो आने वाली पीढ़ी है, छात्रों को भी ध्यान रखा गया है, महिलाओं का भी ध्यान रखा गया है, दवाइयों पर छूट प्रदान की गई है, इलेक्ट्रॉनिक सामान जो दैनिक आवश्यक आवश्यकता बन चुके हैं, मोबाइल पर छूट प्रदान की गई है। दूसरी तरफ बड़े लोगों का भी ध्यान रखा गया है। सबको समाहित करने वाला बजट है।
सर, जिस तरीके से मुद्रा लोन 10 लाख से 20 लाख बिना किसी गारंटी से, क्या लग रहा है कि युवाओं को एक साधने की?
हाँ, नौजवानों को सीधे रोजगार से जोड़ा जा सके, मुद्रा लोन के माध्यम से, पीएम स्वनिधि के माध्यम से स्ट्रीट वेंडर्स का भी ख्याल रखा गया है। हम कह सकते हैं कि नए भारत को संकल्प को पूरा करने वाला ये बजट है।
ये हमारे साथ में डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक जी थे। इनका सीधे तौर पर कहना है कि नए भारत को, संकल्प को साधने वाला ये बजट है। हर तबके का विशेष रूप से इस बजट में ध्यान रखा गया है।